हुआ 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 है आप सभी लोग में अब दीप और आप से सुभागे दीप ग्राफिक इन दी यूटुब चैनल पर सुगाइस फाइनली फाइनली फिर सही हमारी ब्लेंटर बेसिक पर ड्वांस को जो हमारा कोर्स बेसिकल उसको 50 पसंट फ्लाइच से ला चु साथ बेसे सेल सूर हो जाएगी अगर जिन्हों में भी हमारा ब्लेंटर बेसिक नहीं किया है वह सोच है तो कल से वह कर सकते हैं इसे के सांसा इसमें अब जितने भी चैप्टर साइंगे वह सारे न्यू वर्जन मतलब की ब्लेंटर 4.2 में आपको मिलने वाले तो सारी चीज आप भी सोचे हैं तो कोई ने करना फ्लैक्ट फिटी पर संफ टैड़कर सकते हैं वीडियो में टीचर हूं 3D एनिमेशन मुझे बच्चों के कॉंसेट क्लियर कराने में बहुत मददगार साबित हुआ है इसको सीखने के लिए जब मैंने दीपक सर से संपर्क किया तो उन् सर की क्लासेज कॉंसेट बेस्ट हैं जिसमें ब्लेंडर के सभी टूल्स को सर इजी वे में एक्सप्लेइन करने के सांसा प्रोजेक्ट पर भी काफी ध्यान देते हैं अगर मैं अपने एक्सप्रेंसेज की बात करूं तो मेरे लिए दीपक ग्राफिक्स बेस्ट ऑनलाइन 3D की लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिससे मैं ब्लेंडर की बारिक्यों को समझने में सक्षम हूँ थैंक यू है अपने चैनल के अप्लोड करती हो और इसका क्रेडिक में वीपक सर को देना चाहूंगे क्योंकि मैंने सर्का पोस लिया था कि अपने कोस के अंदर चाहे वो 3D modeling के बाद करें अदेरिंग के अपकर अदेन बाद करें अनिमेशन हो गई इंक्रियेशन गया इस बारिकी चीजों को समझाया है कि चाहे वो कोई भी चीजों को सफस्के बाद की ज्यादा आसानी होती है और इसलिए मैं आपको recommend करूँ ही अगर आप 3D World में एंटर किये हो तो आप सर का कोस जरूर सी जरूर पर्चेस करें www.deepagraphics.com में जा करके और सबसी अच्छी चीजी एक कोर्स की यह भी है अपने प्लस पॉइंट इसमें अपको एडस वगराते हैं आपको प्रीयप लेदें और जबहीं अनिमेशन करते हैं उन जब अबिस्टाइब करते वक्त हुं करते हैं जो मेरे लिए पहले बहुत ज्यादा डीफिकल्ट था बटरा अभी कि मैं बहुत अच्छी तरह से इनिमेशन का वर्क कर सकता हूँ, मैं पूरी तरह से नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने पूरा सीखा नहीं अभी तक, लेकिन बहुत सारा इंप्रूमेंट हुआ मुझ में, धिरिट इनिमेशन को ले करके, यह पूरा केड़ जाता दीपक सर को, जो मुझे यूटूब चैनल में उनका दीपक ग्राफिक्स के नाम से चैनल था, और मैं वहाँ से कॉंट्रेट किया, और उनसे बात की तो पेड कोर्स के बारें बताया उन्होंने, मैं पहले पेड कोर्स ले चुका हूँ, बट कुछ इंप्रूमेंट नहीं हुआ, तो मैं थोड़ा सा सोच रहा था कि लूँ या ना लूँ, लेकिन मैंने ले लिया, तो बहुत सार इंप्रूमेंट हुआ, तो थैंक्यू दिपक सर, आपने सपोर्ट किया, उन्होंने बताया ना, बहुत बारिकी तरह से बताया उसमें, ए टूजे उनने कबर किया, और मुझे कहीं प्रोलम होता है, मैं फस्ता होना तो वो 100% सपोर्ट करते हैं, चाहिए वीडियो कॉल में कर दे, पोन कॉल में कर दे, वर्सम में कर दे, लेंश सपोर्ट कर देते हैं, तो थैंक्यू दिपक सर, थैंक्यू मेरा नाम दीपक पटेल है, मैं एक मोशन ग्राफिक आर्टिस्ट हूँ, मैं सिर्फ टूड़ी एनिमेशन ही करता था, लेकिन मुझे मेरे वर्क इंप्रूब्मेंट के लिए, मुझे एक 3D सॉप्वेर सीखने की जरूरत थी, तो एक दिन ऐसे ही, इंस्टाग्राम पे मेरे फीड पे दीपक सर का पोस्ट दिखाई दिया, और मैंने थोड़ा सा उसके बारे में रिसर्च करा, उनके यूट्यूब चैनल पे गया, और मैंने उनकी वीडियो देखी, तो फिर मैंने उनसे इंस्टाग्राम के तुरू ही कांटेक्ट किया, फिर हमारी बाते हुई, बैस मुझे लगता है कि इन एक महीने में मेरे अंदर जितनी इंप्रूमेंट हुई है, जस्ट बिकॉज की उनका जो पढ़ाने का तरीका है, काफी फ्रेंडली है, टूल्स को समझाने का तरीका काफी इजी है, तो मुझे बहुत ही जादा अच्छे से चीजे समझ में आ गई है मुझे काफी सारी चीजें पता चल चुकी है, मुझे उमीद है कि इस तरह से हम जा रहे हैं, उस हिसाब से हम बहुत ही जल्दी चीजों को समझ लेंगे, just because दीपक सर्थ वो बहुत ही अच्छे से चीजों को समझाते हैं, मुझे कभी भी ज़रूत पढ़ती है, किसी भी टा तो मैं उनसे कभी भी उनसे help ले सकता हूं, कभी भी हो मना नहीं करते हैं, तो एक बहुत अच्छी चीज है मेरे लिए, तो जैसे जैसे टाइम बीत रहा है, मुझे लग रहा है कि हम बहुत कम टाइम में अच्छी चीज हैं और सीख लेंगे, तो थैंक यू सो मच दीपक सर अच्छी